Hello students, I Jyoti welcome you all on do or die for study channel. आज हम लोग करने वाले हैं क्लास थर्ड ncert EVs की बुक से, लुकिंग अराउंड बुक से, chapter number 3, water o water, पानी ओ पानी। Do you know any poem और song on water? Recite it in the class. अगर आपको कोई पोएम या गाना आता है पानी पर तो आप उसको अपनी क्लास में बोल सकते हो। Fish is the queen of water, her life is water, touch her she will get scared, take her out of water she will die. जो मछली होती है, आपने पोएम बहुत नर्सरी क्लास में भी पढ़ी होगी, उसमें हिंदी में पोएम है ना, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी। और मेरी बेटी जब छोटी थी ना, वो ये बोलती थी कुकर में डालो तो पक जाएगी, है ना। तो मछली मीन्स पता क्या होता है? मछली मीन्स होता है फिश, इंग्लिश में उसको फिश कहते हैं। और एक चीज़ और बताऊं आपको, संस्कृत में ना मछली को मत्स्य कहते हैं, ठीक है। Which are the places mention in the poem where we find water? तो इसमें कौन-कौन से प्लेसेस बताए गए हैं कि जहाँ पर हमको पानी मिलता है। तो पोएम में कौन-कौन सी चीज़ें बताई गई हैं? ड्यू बताया गया है, है ना। और कहाँ बताया गया है? स्ट्रीम्स में, रिवर में, और क्या-क्या चीज़ें बताई गई हैं फटाफट से फिर से पोएम में देख लेते हैं उसमें क्या बताया गया है। यहाँ पर आप देखिए, मैं इसको आपको बताती हूँ। ड्यू में, स्नो में, स्टीम में, है ना। और इसके अलावा रिवर में, वाटरफॉल्स में और स्प्रिंग्स में। और कहाँ बताया गया है? और ये भी बताया गया है कि फ्लड्स के रूप में भी पानी होता है, लेक्स में होता है और स्प्रिंग्स में भी होता है। लेक्स में, स्प्रिंग्स में, और जब फ्लड आता है तो वो भी तो, बाढ़ भी तो पानी का ही एक रूप होता है। नेक्स्ट इसमें देखेंगे tick the activities for which water is needed. ऐसी एक्टिविटी पर आपको टिक करना है जिसमें पानी की ज़रूरत होती है। प्ले में, सिंग में, to row a boat, to write, to make tea, to knead dough, to run a fan, to paint picture, to grow plants. तो इसमें आपको टिक कर देना है। खेलने में पानी की ज़रूरत होती है नहीं, गाना गाने में नहीं, बोट चलाने में तो यस, आटा गूंदने में तो यस, प्लांट्स के लिए यस, पेंट पिक्चर्स के लिए यस, और चाय बनाने के लिए यस, गाना गाने में नहीं, प्ले में नहीं, राइट करने में नहीं, अगर फैन चलाना हो तो नहीं।
Name any four activities which you can do without water, जिसमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो किस किस में पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती? खेलने में, प्लेइंग, इसको ऐसे लिखेंगे P L A Y I N G, playing में पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती। और किस में पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती? रनिंग में, R U N N I N G, running में। और किस में पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती? वॉकिंग में। और फन की बात, टॉकिंग में भी पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती जब हमको बोलना होता है या फिर हंसना होता है, है ना। तो यहाँ पर क्या लिख देंगे? टॉकिंग, और इसमें आप वॉकिंग भी लिख सकते हैं, लाफिंग भी लिख सकते हैं। और you can not do without water, और ऐसी कौन-कौन सी एक्टिविटी हैं जो आप पानी के बिना कर ही नहीं सकते? अगर आपको नहाना हो तो पानी के बिना नहा लेंगे? नहीं, बाथिंग, है ना। और किसमें पानी की ज़रूरत पड़ती है? क्लीनिंग में, सफाई में, और ड्रिंकिंग में, वॉशिंग में, जब हमको कपड़े धोने होते हैं। बिना पानी के हम ये सब नहीं कर सकते। W A S H I N G, washing. The more and less. Arrange the following on the basis of amount of water that is needed for each of activities. Begin with the activity that needs the most water. तो इसमें आपको अरेंज करना है जिस एक्टिविटी में सबसे ज़्यादा पानी लगता है, उसके बाद जिसमें सबसे कम लगता है, इस तरह से हम इसको लिखते जाएंगे। तो देखिए इसमें कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ हैं। टू बाथ, नहाने में हमको पानी की ज़रूरत पड़ती है, यस, बहुत ज़्यादा ना। टू ड्रिंक, पीने में कम लगती है। और टू क्लीन द हाउस, घर को साफ़ करने में भी पानी ज़्यादा लगता है। To water the fields, fields को वाटर देने में तो बहुत सारे पानी की ज़रूरत पड़ती है। और टू नीड द डो, और आटा गूंदने में थोड़े से पानी की ज़रूरत पड़ती है। तो इसको इस तरह से हम अरेंज कर देंगे। Now next question, water from where, पानी कहाँ से आता है? तो in the poem you read about rivers, waterfalls, lakes and springs. इस पोएम में आपने पढ़ा नदियों के बारे में, झरनों के बारे में, लेक्स के बारे में, झीलों के बारे में और स्प्रिंग्स के बारे में, जो नीचे से पानी निकलता है। We get water from all these places, हम इन सभी जगह से पानी प्राप्त करते हैं। From where do you get water, आप कहाँ से पानी प्राप्त करते हैं? Put A circle around those places that are either in your house और अराउंड इट. इसमें जितनी भी एक्टिविटीज़ दी हैं आपको उसमें खुद से सर्कल करना है, आपको बताना है कि ये इसमें से कौन-कौन से ऐसे प्लेसेस हैं जहाँ पर आपको पानी मिलता है आपके घर के आसपास। तो लेक अगर आपके पास है तो वहाँ आपको सर्कल कर देना है। अगर आपके आसपास वेल से आप पानी लेते हैं तो वहाँ सर्कल करेंगे, और अगर ट्यूबवेल से लेते हैं तो ट्यूबवेल पे, पॉन्ड से लेते हैं तो पॉन्ड से, वाटरफॉल से, हैंडपम्प से, रिवर से, स्ट्रीम से, टैप से, टैंक से, सी से या हॉट वाटर स्प्रिंग से। ये आपको अपने एरिया के अकॉर्डिंग यहाँ पे सर्कल करना है। Now look at the next question. Have you seen hot water coming from the ground? Where? क्या आपने कभी गर्म पानी का फव्वारा आते हुए बाहर देखा है? कहाँ? अगर आपने नहीं देखा तो मैं आपको नेम बता देती हूँ। देखिए एक मणिकरण साहिब है, तो वहाँ पर जो है वहाँ से नीचे से गर्म पानी निकलता है। और आपको एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ बताऊँ, इस पानी से जो लोग नहाते हैं इसमें, तो वहाँ पर जितनी भी स्किन डिजीज़ेज होती हैं ना, जो हमारी त्वचा पर कोई भी बीमारियाँ हो जाती हैं, तो वो इस पानी में स्नान करने से दूर हो जाती हैं। नहाने से, स्नान बोलते हैं नहाने को, तो स्किन की जितनी भी डिजीज़ेज होती हैं तो वो वहाँ से दूर हो जाती हैं। ऐसा माना जाता है कि इसमें सल्फर डाई और हाइड्रोजन सल्फाइड गैस का मिक्सचर है, तो ठीक है। और इसके अलावा एक और है जो हॉट वाटर स्प्रिंग है, उसका नेम है तत्ता पानी हॉट स्प्रिंग। अब तत्ता पानी पंजाबी में तत्ता गरम को ही कहते हैं, पता है आपको? आपकी लैंग्वेज में गरम चीज़ को क्या कहते हैं आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। तो तत्ता पानी जो हॉट रिवर स्प्रिंग है वो मैं आपको बता देती हूँ, वो है सतलुज नदी पर, ठीक है। और इसको नहाने, इसमें न, स्नान करने से, यहाँ पर नहाने से ऐसा माना जाता है कि जो जॉइंट्स का पेन होता है, जो हमारे जोड़ होते हैं वहाँ पे जो अगर दर्द रहती हो किसी को, तो वहाँ से नहाने पर, वहाँ पर जाकर नहाने पर वो दूर हो जाती है। इसके अलावा जिनको स्ट्रेस होता है, तनाव होता है, वो भी दूर हो जाता है। Now let's see the next question. तो इसके बाद आप देखेंगे, does any river flow through your village और city, if yes write its name. अगर आपके आसपास कोई नदी बहती है आपके गांव में तो उसका नेम लिखेंगे। तो यहाँ पर आपको अपने एरिया के अकॉर्डिंग यहाँ पर रिवर का नेम लिख देना है। और अगला बताएंगे, do you know any the names of any rivers, write their names. अगर आपको किन्हीं नदियों के नेम पता है तो वो यहाँ लिख देंगे। अब जैसे सबको पता है कि हमारे देश में कौन-कौन सी नदियाँ हैं, Ganga, yes, Ganga river, Yamuna river, Kaveri river, Sutlej river, Indus river, Brahmaputra, ठीक है। तो इस तरह से आप फाइव रिवर्स के नेम यहाँ पर लिख सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, at home where do you get drinking water from. आपके घर में आप पानी कहाँ से प्राप्त करते हैं? तो आपके घर में अगर टेप है तो आप टेप लिखेंगे, वेल है तो वेल लिखेंगे, जो भी आपके घर के आसपास है, आप अपने घर में जिस चीज़ से पानी लेते हैं उसका आप आंसर देंगे। Do you have to go far to get water, how much time does it take to bring the water. क्या आपको घर से पानी दूर लेने जाना पड़ता है, आपको कितना टाइम लग जाता है वहाँ से पानी लाने में, तो ये भी आपको अपने अकॉर्डिंग बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, do your neighbours bring water from the same place. क्या आपके पड़ोसी भी वहीं से पानी लाते हैं? तो अगर येस तो आप येस लिखेंगे, अगर नहीं लाते तो आप नो लिखेंगे। Why do we need to store water, हमको पानी को इकट्ठा करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? तो इसका आंसर ये लिखा है, तो आप इसको अपनी नोटबुक में लिख लेंगे। Next question, who fetches and stores water in your house. आपके घर में पानी कौन खींच के लाता है, कौन भर के लाता है, या घर में जो पानी को स्टोर करके लगता है, तो वो भी आपको लिखना है, वो आप अपने आप बताएंगे कि आपके घर में ऐसा काम कौन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, are there certain peoples who are not allowed to take water from there. क्या आपके एरिया में कुछ ऐसे लोग भी रहते हैं जो वहाँ से उनको पानी भरने के लिए अलाउ नहीं किया जाता? तो अगर ऐसा कुछ है तो वो भी आप ज़रूर अपने आप से लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन यहाँ पर कुछ एक्टिविटी बताई गई है, कुछ बात बताई गई है, उसको हम पढ़ लेते हैं। इसमें लिखा है, ये नोट है, in many places certain peoples are not allowed to take water from the common sources. कई जगह पर ऐसा होता है कि अगर गांव में एक ही टैंकी होती है तो कुछ लोगों को वहाँ से पानी नहीं भरने दिया जाता, उनको अलाउ नहीं किया जाता, तो उनको कहीं दूर भेजा जाता है, तो वो लोग वहाँ से, ये बहुत गलत बात है, उसमें भेदभाव किया जाता है लोगों के साथ, है ना। तो इसमें जो नेक्स्ट है, इसमें देखो बहुत अच्छी बात बताई गई है, colour the pictures of those containers which you use for storing water. आपको इसमें बताना है कि इनमें से कौन-कौन सी पिक्चर्स पर में आप पानी स्टोर करके रखते हैं, तो उसमें आपको कलर करना है। जैसे इसमें पानी स्टोर करके रखा जाता है, इसमें भी रखा जाता है, और किसमें रखा जाता है, इसमें आप कलर करेंगे, ठीक है। इसमें भी रखा जाता है पानी, और इसमें भी रखा जाता है, इसमें भी रखा जाता है, और इसमें भी पानी भर के रखा जाता है। तो इसमें आप कलर करेंगे इन पिक्चर्स पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, Chutki is, Chutki is confused, Chutki confuse है। Heron and Chutki are were feeling very thirsty. Heron और छुटकी को बहुत प्यास लगी थी। Their uncle gave both of them mango panna in steel tumblers. Tumblers जो उनके अंकल थे उन लोगों ने दोनों को आम का पन्ना दिया स्टील के गिलास में। तो छुटकी जो थी वो चाहती थी कि उसको कांच के उसके टेम्बर जो टेम्बलर होता है उसमें जो मैंगो पन्ना है वो मिलना चाहिए। तो उसके अंकल ने उसको उड़ेल दिया उसमें कांच के गिलास में। तो छुटकी हैप्पी नहीं थी क्योंकि उस, उसने अपने अंकल से कंप्लेन की कि आपने उसको कम पन्ना दिया है।
अब देखिए ये टू ग्लास में सेम दिख रहा है आपको, और ये वाले गिलास में और इस गिलास में आपको लग रहा होगा इसमें कम है, लेकिन देखिए ये गिलास दोनों ऐसे सेम थे, है ना, ये दोनों सेम सेम है। और ये वाले, ये वाला एक गिलास ऐसे चौड़ा है। कई बच्चे अभी भी कंफ्यूज हो जाते हैं ना, वो कहते हैं कि मेरे को कम मिला है, लेकिन उन्होंने तो गिलास में से उसी में उड़ेल के दिया था, है ना। तो उसमें आपको लगता है कि इस वाले गिलास में जो है कम पन्ना है, क्योंकि बराबर पन्ना था ना। अभी नेक्स्ट में देख लेते हैं, given the grid, in the grid are some places where water is found, find seven of them and put a circle around each, one is already been done for you. यहाँ पर देखिए एक तो पहले से ही आपके लिए बना है, ये क्या लिखा है, वाटर फॉल। और किसमें किसमें पानी होता है ये आपको यहाँ पर लिखना है। देखिए पॉन्ड है ना, और क्या होता है, वेल होता है, डब्ल्यू ई एल एल, ये हो गया वेल। और जल्दी से ढूंढेंगे तो लेक है, एल ए के ई, तो कितने हो गए, वन टू थ्री फोर। और क्या होता है, और हमको कहाँ से पानी मिलता है, टेप से, टी ए पी, टेप से। और कहाँ से मिलता है, R A I N, rain से, है ना। ये देखो वेल, अगर हम इसको ऐसे करेंगे ना तो वेल यहाँ पर भी बन रहा है। यहाँ पे ये देखिए आप, जो ये हमने, ये मैंने लगा दिया पी ओ एन पे, ये P O N D pond पूरा लगना था, और इसके अलावा एस ई ए सी, तो ये देखिए हमने इनको फाइंड आउट कर लिया है। ये यहाँ पे देखिए ये एक्टिविटी कितनी मज़ेदार है। इसमें लिखा है in every row put a circle around one that is different from the others, also tell how it is different. यहाँ पर सर्कल करना है जो डिफरेंट है। तो यहाँ पर देखिए फटाफट से इसमें क्या लिखा है आपको, जो रिवर है, माउंटेन है, लेक है, पॉन्ड है और स्प्रिंग है, इसमें क्या चीज़ डिफरेंट है उस पर सर्कल करना है। नेक्स्ट में देखेंगे bathing, washing clothes, bathing, washing clothes, swimming, combing hair, kneading dough. तो ये चीज़ में इसमें कौन सी चीज़ अलग है उसमें आपको सर्कल करना है। तो इसमें हम देखेंगे तो इसमें क्या है, और नेक्स्ट में पहले हम देखेंगे, बाद में इसको सर्कल करते हैं। Fish, duck, monkey, crocodile, tortoise. Fish, duck, monkey, crocodile, tortoise, इसमें क्या डिफरेंस है, कौन सी चीज़ ऐसी है जो डिफरेंट है और क्यों है। नेक्स्ट देखेंगे car, boat, bus, train and bicycle. तो इसमें क्या चीज़ अलग है, चलिए हम नीचे से शुरू करते हैं, ठीक है। Car, boat, bus, train and bicycle. तो बाइस्किल सड़क पर चलती है, ट्रेन भी, बस भी, कार भी, और जो बोट है वो कहाँ चलती है, पानी में, है ना। हो गई ना डिफरेंट कि ये पानी में चलती है और ये सब बाहर चलते हैं। नेक्स्ट है फिश, डक, मंकी, क्रोकोडाइल और टॉर्टोइज। देखिए ये सब जो है पानी में रहते हैं, फिश भी, डक भी, क्रोकोडाइल भी और टॉर्टोइज भी, लेकिन मंकी कहाँ रहता है? Lives on trees. नेक्स्ट देखेंगे वॉशिंग क्या है, बाथिंग। इसमें सब में पानी की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन क्लोथ्स में पानी की ज़रूरत पड़ती है? कपड़ों में यस नहीं पड़ती, क्योंकि जो हमने कपड़े पहने हैं उसमें पानी की ज़रूरत थोड़ा पड़ती है, उनको धोने में पानी की ज़रूरत पड़ती है। और कॉम्बिंग हेयर में कभी-कभी वो उस पर बोतल में पानी सा भरा रहता है ना, उससे लोग पानी कर देते हैं, तो उसमें कभी-कभी ज़रूरत पड़ जाती है, लेकिन क्लोथ्स में पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती। रिवर में पानी होता है, लेक में पानी होता है, पॉन्ड में होता है, स्प्रिंग में होता है, लेकिन माउंटेन में पानी नहीं होता। होता है लेकिन बर्फ़ की फॉर्म में होता है, स्नो की फॉर्म में होता है।